तो गाइद देखिए इसी परकार से ले जा रहे हैं चीन लगता जा रहा है हेलो फ्रेंडा गूड आप्टर नून तो दोपार के बज़ रहे हैं बार है आज सुबह ब्लाग नहीं चालू कर पाएं क्योंकि कहीं बीजी थे बीजी यहां पर थे काम करने खेत में केला लगाने की खेती हो रहे हैं तो यहां पर हम लोग काम कर रहे हैं चार पांच लोगा पिलाल अभी रदाना हो रहा है देखिए आप लोग दिखाते हैं कैसे कैसे केला लगाया जाता है कैसी इसकी खेती होती है किस कितना प्राफिट ह शाचा जी है उस तरब देखिए चाचा है और इस तरब मिस्त्री तो फिलहाल इसी में केला लगाया जाए तो अभी देखिये यह लाइन खीची जा रही है, तो लाइन यह मिस्त्री खीच रहे हैं उदर चाचा, तो यह जो रसी है ना रसी के सहारे, इसके ऊपर अभी उमेश चाचा और यह गमचा चाचा को देदेना उदर, तो यह लोग अभी इसके ऊपर जो लेकर जाएंगे साइकी लवर, ची न लगा दिए पूरे तीन हजार कभी जाया बता रहे थे चाचा जी पूरे तीन हजार कभी या और बताया जाता कि इसके अंदर पांच प्रकार की खेती होगी करेला हो गया सरपुतिया होगी निनुआ हो गया खेला हो जाया कि इसके अंदर गो भी और हो सकता है क्या बैगन गो पर आप देखें जामून इतना मस्त लगा वह लेकिन बहुत उंचे मस्त होता है तो गाइद देखें इसी परकार से ले जा रहे हैं चीन लगता जा रहा है यह रहा है तो देखिए यहां पर हम खोद रहे हैं लाइक कमेंट सेर और सब्सक्राइब कीजिए सपोर्ट कीजिए मैंनत तो बहुत काफी कर रहे हैं प्लीज भारत मटाटी काम खतम ही होने वाला है ज्यादा नहीं रह गया है बस एक गंटे का और काम है पांच बच गये हैं तो चलिए ठीक देखे कितना पसीना हो रुखा तो गाई साम के बच चुके अच्छा है चुट्टी हो चुकी है तो गर्मी काफी ज्यादा तो चल रहे हैं अब नदी नहाने जा रहे हैं बहुत दिन के बाद बहुत दिन के बाद चल रहे हैं साम को ही नहाने चल यह वहां पर देखते हैं कि हां नदी बहुत ज्यादा नदी में बाड़ा चुकी है भी दिखाते हैं आप लोगों कि अधर देखिए मंदिर का निर्मार भी हो रहा है अधर देखिए कि सालाव नदी पे आ चुके देखे कितनी तेजबाड है प्रात कहा मुनितन रघुराई निर्भय जग करहु तुम जाई जय स्री राम तो आप लोगों को बैक कमरे से दिखाते हैं नदी का कुछ सीन हुआ यहां पर देखिए कायम पलगा हुआ है है अधिया कोई बोट है कोई भी मदलाब जहाज है कोई तो यह रही नाव और मैं तो पहली बार देख रहा हूं इसे नाव है तो चल यह चलते हैं नहाने देख सकते आप गाई कि कि ना जो है देखिए कितनी जादा बड़ी हुई है बहुत जादा बाड़ा चुकी है और मौसम देखिए कितना रंगीन आज है तो अब चर रहे हम चाचा और सभी लोग नहने के लिए यार हमारे रंबाग में काफी जादा ब्यवस्ता हो चुकी हैं पर देखिए डिजाइन कितनी अच्छे ची बनी है अब कर दो हुआ है अब कर दो हुआ है तो गाई मस्त नहाद होके आगे और असाम के बच चुके हैं साड़े साथ अब चर रहे हैं देखिए अमरूत खाने अमरूत खाने देखिए फल लगा हुआ है तो चल रहे हैं खाने खाने के बाद चलते हैं साड़क की तरब भूमने के लिए चलो भाई आगए हम रूत के पेड़ के पास तो आते हैं ले सत्यम खा लगा तो बहुत है देखिए पर अभी थोड़ा हलका हलका कच्छा है एक मिला और गाइद दो तीन फड़ा था मतलब पका हुआ था वही तोड़े हैं टेस्ट करते हैं करा मस्त जिसको जिसे उखाना कमेंट करें मैं पारसल करा दूंगा घर पर मेरा यह वह सामको अमरूत तो नहीं खाना चाहिए कि कोई खास्ती होने की समभाव ना रहती है तो चलिए अब सलक की तरब चल रहे हैं गुमने टालने के लिए हम हैं कहला है करना हैं संटयाम तो घया घर क्योंकि उसे पढ़ाई करनी थी तो चलिए हम लोग चल रहे हैं कैसे हूा ठीक है हृँ बिस्तेदार में बताएंगे नहीं अब यहां से मिलता हूं कल वाले व्लाग में उम्मीद करता हूं आप लोग को पसंद आयो पसंद आया है तो लाइक कमेट शेर और सब्सक्राइब करें अब मिलते हैं कल वाले नेट वाला में ततक के लिए थैंक यू पाई